नमस्ते जी, welcome to himachalwire। आज की किताब की कहानी लियोनेल एंड्रियास Messi की। अगर दुनिया के सबसे बेहतरीन स्पोर्ट्स प्लेयर्स की बात करनी है तो Messi के नाम के बिना ये लिस्ट पूरी नहीं होगी और Messi का नाम लिस्ट के ऊपर आता है। Soccer कहें या फुटबॉल कहें, ये गेम Messi की है। लियोनेल एंड्रियास Messi, लियो कह लीजिए या Messi कह लीजिए, स्पोर्ट्स की दुनिया Messi के बिना पूरी नहीं है। फुटबॉल की दुनिया जिसे Soccer भी बोलते हैं, वो रूल करते हैं Messi. इनकी मदर के फेवरेट फुटबॉल प्लेयर थे मैराडोना। उनसे मिली थी वो एक दफ़ा, मिलकर कहा था कि मेरे बेटे को सिखाएंगे आप, मुझे लगता है कि आपकी तरह एक दिन वो बहुत महान स्पोर्ट्समैन बनेगा। उन्होंने कहा था बिल्कुल, और Messi को अपना सक्सेसर उन्होंने अनाउंस भी किया। लियोनेल एंड्रियास Messi की कहानी शुरू होती है 24 जून 1987 को, डेट ऑफ बर्थ है उनकी। रोजारियो Argentina में इनका जन्म हुआ। रोजारियो में एक इटालियन हॉस्पिटल था, क्रीम कलर की बिल्डिंग थी, पुराने स्टाइल में बनी हुई, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था। अपने माँ बाप के तीसरे बेटे थे ये। इनकी मदर की पहली दो डिलीवरीज नॉर्मल हुई थी। इनके बर्थ के टाइम पे भी सब कुछ ठीक चल रहा था। बाद में कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो गई और ये कहा गया कि फोर्सेप डिलीवरी होगी। ये सुनकर इनके पिता के चेहरे पे जो डर आया था उसको उनकी मदर कभी भी नहीं भूलती, क्योंकि उनके फादर ने सुना था कि फोर्सेप डिलीवरी से कई बार बच्चों में ऐसे डिफेक्ट आ जाते हैं जो कभी ठीक नहीं होते, इसलिए वो बहुत ज़्यादा घबरा गए थे। उन्होंने बहुत रिक्वेस्ट की कि कोशिश कीजिएगा कि फोर्सेप्स नहीं इस्तेमाल हो। खैर finally Messi's birth was not a forceps delivery, लेकिन ये टेंशन से वो ज़रूर गुजरे। बचपन से ही इनकी कद काठी बहुत ऊंची नहीं थी, छोटे थे बाकी बच्चों के कंपैरिजन में। संडे को अक्सर अपनी नानी के घर जाया करते थे, जहां पर इनकी मासी भी अपने बच्चों को लेकर आती थी। मासी के दो बेटे थे और ये लोग तीन भाई थे, तो पांचों लड़के मिलकर खूब फुटबॉल खेला करते थे। वहां से शुरुआत हो गई थी। खैर शुरुआत उस दिन की बताई जाती है, चार साल के थे, इनका बर्थडे था, फोर्थ बर्थडे। उस दिन इनके पेरेंट्स ने इन्हें एक वाइट कलर की फुटबॉल लेके दी थी। ये मानते हैं कि उसी दिन से इनका फुटबॉल के लिए प्यार शुरू हो गया था। It was the beginning of a never ending love story. क्योंकि Messi बाकी बच्चों के कंपैरिजन में छोटे थे, जब संडे को अपने भाइयों के साथ खेल रहे होते थे तो अक्सर रोते हुए घर वापस आते थे, क्योंकि किसी ने कभी चीट कर लिया होता था या किसी ने धक्का मार दिया होता था। But this never stopped him from playing. ये Messi की बायोग्राफी है, इसमें जिक्र किया गया है कि पहली बार कब खेलना शुरू किया और कैसे खेलना शुरू किया। उसके दो वर्जन ऑफ स्टोरीज़ हैं, एक इनकी दादी की तरफ से और एक कोच की तरफ से। दादी इनकी अभी नहीं रही, दस साल के थे जब इनकी दादी की मृत्यु हो गई थी।
तो बात इस तरह शुरू होती है कि इनकी दादी को इन पे बहुत विश्वास था कि Messi एक दिन बहुत बड़ा फुटबॉल प्लेयर बनेगा। पहले फुटबॉल बूट्स भी उन्हीं के कहने पे इन्हें दिलाए गए थे। छोटे से Messi को जब वो नेबरहुड में खेलते हुए देखती थी तो उन्हें लगता था कि ये लड़का ज़रूर कुछ करेगा। तो उनके पास में ही फुटबॉल मैचेस हुआ करते थे लोकल लेवल पे, वहाँ पर वो Messi को लेके जाती थी। हर बार कोच से रिक्वेस्ट करती थी कि इसे खिला लो, एक मौका तो दो, लेकिन कोच को Messi बहुत छोटा बच्चा लगते थे। चार साल के तो थे बस। अब पहली बार Messi ने कब खेलना शुरू किया ये कोच का वर्जन है। अकॉर्डिंग टू कोच 86 बैच के बॉयज़ का एक मैच होना था, सारे स्पॉट्स फुल हो गए थे। उनकी दादी खुद बहुत ज़्यादा फुटबॉल इंथ्यूजियास्ट थी, तो लियो को लेके वो वहाँ पे गई हुई थी। कई बार पहले भी कोच को रिक्वेस्ट कर चुकी थी। अब एक टी शर्ट पकड़कर कोच वेट कर रहे थे कि कोई बच्चा आए और उसे मैं ये टी शर्ट दूँ, वो खेले। कोई भी वहाँ पे नहीं मिल रहा था उन्हें। तो उन्होंने छोटे से लियो की तरफ देखा और दादी के पास जाकर बोला, can you lend me your boy for this match. वो तो पहले से ही तैयार थी, वो लियो को खेलते हुए देखना चाहती थी। तो छोटे से लियो को वो टी शर्ट पहना दी गई और कोच ने बोला कि मैं इसे बाउंड्री के पास रखूँगा, इन केस अगर ये रोता है या इसे लग जाती है तो हम इसे जल्दी से बाहर निकाल लेंगे गेम से। उस गेम में जब पहली बार लियो के पास बॉल आई तो वो उसके राइट साइड पे आई। लियो कुछ कर ही नहीं पाया, he didn't do anything, he didn't kick the ball, he didn't react. तो कोच को लगा अरे ये मैंने क्या कर दिया, इतने छोटे बच्चे को जो बिल्कुल घबरा गया है मैच में जाके, उसको मैंने ले लिया। Messi जो रिएक्ट नहीं कर पाए थे बॉल को देखकर, वो इसलिए क्योंकि वो लेफ्ट फुटेड है। अगली बार जो बॉल आई उसके बाद Messi से बॉल लेना मुश्किल हो गया था। उनका ड्रिबलिंग स्टाइल देखने के लिए दूर दूर से लोग आया करते थे। कहते हैं कि उस वक्त भी छोटा सा लियोनेल एंड्रियास Messi इतना ज़्यादा केपेबल प्लेयर था कि फील्ड के एक कोने से बॉल को बचाता हुआ और अकेले ड्रिबल करता हुआ दूसरी साइड जाकर गोल दाग सकता था। He was that capable. 13 years, सिर्फ 13 साल की उम्र में न्यूज़पेपर कॉलम्स दो पेजेस का लेआउट देने लगे थे Lionel Messi को। He was a phenomena. 22 मार्च 1994 को Messi क्लब एल्टीको नोवेल्स ओल्ड बॉय के मेंबर बन गए। This was his first club. दो क्लब्स के वो मेंबर रहे हैं, एक ये और दूसरा बार्सिलोना। अपना मेन प्रोफेशनल करियर उन्होंने बार्सिलोना के साथ बिताया है। ये देख रहे हैं आप उस वक्त की तस्वीर, छोटा सा Lionel एंड्रियास Messi. उनकी माँ का कहना है कि लियो कभी भी एक बदमाश बच्चा नहीं था, शरारतें नहीं करता था, लेकिन फिर भी जिस तरह बच्चों को कभी कभार डिसिप्लिन करने की ज़रूरत पड़ जाती है, तो Lionel Messi को बस इतनी धमकी देनी काफ़ी होती थी कि you are not going for practice today.
और उसके बाद चुटकी बजाते सब कुछ ठीक हो जाता था। Sorry mama, I will be a very good boy. एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं ये, इनकी रूट्स वहाँ से है। फादर स्टील फैक्ट्री में मैनेजर थे, मदर मैग्नेट्स बनाने वाले एक कंपनी में काम किया करती थी। अपने बाकी भाई बहनों के कंपैरिजन में Lionel Messi का कद नहीं बढ़ रहा था, वो बहुत छोटे दिखते थे। तो पेरेंट्स ने डॉक्टर के पास ले जाना शुरू किया 10 साल की उम्र में। साल भर बहुत सारे टेस्ट हुए, बहुत सारी स्टडीज़ की गई, कुछ पता नहीं चल रहा था। फाइनली पता चला कि ये ग्रोथ हार्मोन डेफिशिएंसी है, इसमें बॉडी नहीं बढ़ती। इसका सल्यूशन था कि इंजेक्शन लगेंगे, हर दिन इंजेक्शन लगेंगे और सालों तक इंजेक्शन लगेंगे। इलाज महंगा था, 2 साल तक फादर के मेडिकल इंश्योरेंस ने खर्चा उठाया, लेकिन अब वो खर्चा बंद हो गया था। तो नोवेल्स ओल्ड बॉय एकेडमी में जाके फादर ने बात करी कि इस तरह के मेडिकल सपोर्ट की ज़रूरत है Messi को, क्या आप साथ देंगे? उन्होंने साथ दिया, पैसे आते रहे, फिर धीरे धीरे वो पैसे कभी लेट आने शुरू हो गए। यहाँ पे मीडिया के पास एक अलग स्टोरी है कि नोवेल्स एकेडमी ने मना कर दिया था Messi के मेडिकल खर्च के लिए, इसलिए ये लोग स्पेन शिफ्ट हो गए। ये भी एक बात हो सकती है, लेकिन किताब ये भी कहती है कि एक बेटर करियर के लिए, एक बेटर मेडिकल फैसिलिटी के लिए, क्योंकि रोजारियो बहुत एक छोटी जगह थी, उनके फादर ने ये डिसीजन लिया कि हम लोग को एक बड़ी जगह शिफ्ट होना चाहिए, स्पेन, और वहाँ पे बार्सिलोना क्लब ने उनको ये अपॉर्चुनिटी दी। उस वक्त Messi 13 साल के थे। पहली बार जो सिलेक्टर्स थे उनके सामने उनकी परफॉर्मेंस होनी थी। तो यहाँ पर Messi के फादर ने उनसे कहा कि अगर तुम इस गेम में 6 गोल दाग दोगे तो मैं तुम्हें एक ट्रैक सूट लेके दूंगा। 6 गोल किए थे Messi ने उस गेम में, लेकिन एक गोल माना नहीं गया था। फिर ले दिया था उनको ट्रैक सूट। सिलेक्शन तो हो ही जानी थी। Messi was a star, he was a phenomena. उनके पुराने कोचेस बोलते हैं कि otherwise Messi was a professionally polished boy, लेकिन शुरू से जब हमने उसे सिखाना शुरू किया, उससे इंटरेक्शन शुरू की, तो वो एक नेचुरल था, जैसे खुद ही सब कुछ सीख के आया हो। इतने छोटे बच्चे को आप देखिए, दूर दूर से लोग देखने आ रहे थे। स्टार्स को लेके अलग अलग फितूर होते हैं। जब Messi की ग्रोथ हार्मोन डेफिशिएंसी के बारे में लोगों को पता चला तो उन्होंने अपने बच्चों को ये इंजेक्शन लगवाने शुरू कर दिए, ये सोचकर कि ये कुछ अच्छा करता है, देखिए Messi क्या बन गया है, मे बी इसी से कुछ हो जाए। फिर इसके बारे में प्रॉपर काउंसलिंग हुई थी वहाँ पे कि ऐसा कुछ नहीं है, he had a problem. बहुत सारे लोग स्पोर्ट्स में आते हैं, बहुत सारे लोग अच्छा भी करते हैं, अचानक से पैसा आता है उससे कई बार स्पोर्ट्समैन अल्कोहल, ड्रग्स इन सारी चीज़ों में पड़ जाते हैं और फिर स्पोर्ट्स छूट जाती है। एक अच्छे स्पोर्ट्समैन के लिए इन सारी चीज़ों से दूर रहना बहुत ज़रूरी होता है। एक कामयाब स्पोर्ट्समैन को हम्बल होना बहुत ज़रूरी होता है, एफिशिएंट होना बहुत ज़रूरी होता है और कंसिस्टेंट होना बहुत ज़रूरी होता है। ये सारी चीज़ें Messi में है। बार्सिलोना के साथ पहला प्रोफेशनल अग्रीमेंट एक पेपर नैपकिन पे हुआ था। पेपर नैपकिन पे इसलिए हुआ क्योंकि Messi बार्सिलोना में सेलेक्टर्स के सामने अपनी परफॉर्मेंस दिखा चुके थे। इनके नाम के चर्चे दूर दूर तक थे। सब जानते थे कि ये प्लेयर जिस क्लब में होगा ना, उसके पास ट्रॉफी आने से कोई रोक नहीं सकता है। लेकिन Messi की ये जो प्रॉब्लम थी, ग्रोथ हार्मोन डेफिशिएंसी, इसका खर्चा काफ़ी ज़्यादा था। ऊपर से जब ये क्लब ज्वाइन किया तो वो सिर्फ साढ़े तेरह साल के थे। सीनियर लीग खेलने में अभी वक्त था, बहुत साल थे। तो जो सिलेक्टर्स थे वो डबल माइंडेड हो रहे थे कि बच्चा बहुत छोटा है, उसको ये प्रॉब्लम है, इसका खर्चा बहुत ज़्यादा होगा मेडिकल असिस्टेंस का। दूसरा जो प्लेयर्स होते हैं उनकी हेल्थ की गारंटी नहीं ले सकते आप, कोई चोट लग सकती है, क्या पता वो सीनियर लीग तक क्वालिफाई ही नहीं करे, खेल ही नहीं पाए। और एक बात ये भी थी कि वो Argentina से थे, बार्सिलोना स्पेन में आए थे, तो ही वॉज अ फॉरेनर, उसके लिए भी काफ़ी फॉर्मेलिटीज़ थी। और एक रूल ये भी था कि जो फॉरेनर्स होंगे वो नेशनल टीम में नहीं खेल सकते हैं। बाद में फॉर्मेलिटीज़ हुई, he was given a citizenship of Spain, लेकिन ये प्रॉब्लम्स उनके मन में थी तो वो डबल माइंडेड चल रहे थे। अब एक रेस्टोरेंट में लियो, उनके फादर और जो बार्सिलोना क्लब सिलेक्टर से उन्हें मिलाने लेके आए थे, वो सिलेक्टर से मिले, वन ऑफ द सिलेक्टर्स. उन्होंने कहा, देखिए, you be very clear, either you agree to our terms and condition in writing और we are going to some other club. Leo के फादर उनकी मेडिकल कंडीशन को लेके भी वरिड थे, फैमिली के पास वो फंड्स नहीं थे जो सपोर्ट कर सके उनको। Therefore the father made it very clear, either you write it down और we are going the other way. तो जो सिलेक्टर थे उन्होंने एक पेपर नैपकिन लिया, उस पर अग्रीमेंट लिखा, खुद साइन किए, उनके फादर और जो आए थे साथ में उनके साइन करवाए, और वो उनका एक पहला प्रोफेशनल कॉन्ट्रैक्ट था पेपर नैपकिन पे। सत्रह साल तीन महीने और बाईस दिन के Lionel Messi ने FIFFA वर्ल्ड कप खेल लिया था। इतनी जल्दी शुरुआत की, इसलिए ये यंगेस्ट अर्जेंटीनी प्लेयर है FIFFA वर्ल्ड कप खेलने और उसमें स्कोर करने के लिए। Argentina नेशनल टीम के कैप्टन है और एज फॉरवर्ड खेलते हैं। छः बार बैलन डी'ओर जीत चुके हैं, एक बार तो चार साल लगातार जीते हैं, जिसका रिकॉर्ड अलग है। बैलन डी'ओर दिया जाता है ऑल टाइम स्टार टीम को, ये चार साल रेगुलर जीते हैं अपनी डेब्यू के बाद, वो भी छः ही बार यूरोपियन गोल्डन शू भी जीत चुके हैं। अब ये जो गोल्डन बूट अवार्ड है ये लीडिंग गोल स्कोरर को दिया जाता है लीग मैचेस में, इसे छः बार जीता है।
अपना सारा प्रोफेशनल करियर बार्सिलोना के साथ बिताया है। 2006 से एडिडास को इंडोर्स किए हुए हैं। पर्सनल लाइफ की थोड़ी सी बात बता दूं आपको, इनकी जो वाइफ है एंटोनेला रोकुज़ो, ये इनके चाइल्डहुड बेस्ट फ्रेंड लूका की बहन है। पाँच साल के थे जब से उन्हें जानते हैं। इनके साथ में इनके तीन बेटे हैं। मीडिया ग्लेयर से दूर रखा काफ़ी साल अपने रिश्ते को। 2009 में कंफर्म किया कि ये दोनों एक रिलेशनशिप में है। 2012 में इनका पहला बेटा हुआ था। Argentina का मैच चल रहा था इक्वाडोर के साथ, Argentina जीत रही थी 4-0 से। Messi ने अपने अंदाज में अपनी फैमिली की फर्स्ट प्रेगनेंसी अनाउंस की थी। अपने टी शर्ट के अंदर बॉल डाल के ये बताया था कि we are pregnant as family. I hope आपको पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching himachalwire. Take care of yourself, stay safe, mask ठीक तरीके से पहनिए और कोविड प्रोटोकॉल्स अच्छे से फॉलो कीजिए। Thank you.